Hello everyone, welcome to current affairs funda. आज की इस वीडियो में हम एक डेटा इंटरप्रिटेशन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन बेसिकली बार ग्राफ और टेबल के कॉम्बिनेशन में है। क्वेश्चन का लेवल काफी अच्छा है और ये क्वेश्चन हमने प्रैक्टिस मॉक के मॉक टेस्ट से पिक किया है। अगर गाइस आप आने वाले बैंकिंग एग्जामिनेशन की तैयारी करना चाहते हैं तो आप मॉक टेस्ट के रूप में आप प्रैक्टिस मॉक के मॉक टेस्ट को फॉलो कर सकते हैं। ये क्वेश्चंस काफी अपडेटेड हैं और नए पैटर्न के बेस पर हैं। और अपकमिंग डेज में जिसका भी ECGC PO का एग्जाम है तो वो एक तो फ्री मॉक बना सकता है और साथ में ये पांच मॉक टेस्ट आपको मिल जाएंगे आपके पेपर के लिए, क्योंकि इसी मार्च में आपका एग्जाम भी है। और अगर आप चाहें तो ये प्रैक्टिस मॉक प्रो ले सकते हैं, इसमें सेवन डबल नाइन में एक साल के लिए सारे एग्जाम्स कवर होते हैं। तो इसका लिंक मैंने आप सभी को नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप इसको ऑप्ट कर सकते हैं। सो राइट now question कुछ इस फॉर्मेट में दिया गया है, ध्यान से आप इसको देखना। यहां पर कहा गया है कि a company manufactured three types of battery operated devices, that is A, B and C, five different months, namely Jan, Feb, March, April and May. The bar graph given below shows the percentage of type A device manufactured and percentage of type C manufactured in each month out of the total number of devices manufactured in the month. देखो यहाँ पर क्वेश्चन ये कहा जा रहा है कि तीन टाइप की बैटरी हैं, एक है आपका टाइप ए और एक है टाइप बी और एक है टाइप सी। अब ये जो तीन टाइप की बैटरी हैं अलग अलग मंथ में मैन्युफैक्चर्ड होती हैं, जनवरी में, फरवरी में, मार्च में, अप्रैल में और मई में। ठीक है, यहाँ पर जो बार ग्राफ है इसमें ये डेटा दिया गया कि जनवरी के अंदर ए और बी होती है, ए और सी होती है, सॉरी ए और सी होती है। ठीक है, बी के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर नहीं दी गई है। ऐसे ही फैब में आप देख लोगे कि आपको ब्लू कलर दिखाता है ए और ये जो ऑरेंज कलर है ये दिखाता है सी। मार्च में भी अप्रैल और मई इन मंथ में हमें ए और सी का मैन्युफैक्चर्ड बैटरी का डेटा दिया गया है। बाकी ये जो टेबल है ये आप देखो क्या कहती है, टेबल कहती है total number of type A and type B devices manufactured. मतलब यहां पर कहा जा रहा है कि ए और बी जो मैन्युफैक्चर्ड हो रहा है जनवरी में वो है 544। तो हमें इन दोनों डेटा को, टेबल को और ग्राफ को साथ में कंबाइन यूज करते हुए हम इस डेटा को निकालेंगे। अब कैसे करना है वो चीज मैं आप सभी को यहाँ पर कैलकुलेशन करके दिखाता हूँ। पहले आप यहाँ पर यह देख लो कि आपको डेटा क्या क्या दिया गया है। अगर मैं यहाँ पर देखूं कि मैं एक मंथ का लेकर चल रहा हूं जनवरी का, ठीक है, आप देखो जनवरी में हमें टाइप ए की जो मैन्युफैक्चर्ड बैटरीज हैं वो पता है कितनी है, 24%, ठीक है, और हमें टाइप सी के बारे में डेटा दिया गया है वो कितना है आपका 32%, ठीक है। अब आप एक चीज का ध्यान रखना कि दोस्तों जो टोटल होता है वो 100% होता है। अब यहाँ पर तीन एंटिटी इन्वॉल्व हैं, ए, बी और सी। हमें ए का परसेंटेज पता है, सी का परसेंटेज पता है। तो ऑब्वियसली जो 100 परसेंट होगा उसमें से आप ए और बी को माइनस कर दोगे, ए और सी को माइनस कर दोगे तो आपको बी का परसेंटेज मिल जाएगा। तो सेम हम यही चीज यहाँ पर करेंगे। हम यहाँ पर जब बी की वैल्यू निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, 100 माइनस ये दोनों वैल्यू को ऐड कर दो सिंपल, ठीक है। तो ये 24 32 कितना हो जाएगा, ये हो गया आपका 56। तो यहाँ से बी की जो वैल्यू निकल कर आ गई वो कितनी आ गई, 44 परसेंटेज, ये आपको बी की वैल्यू मिल जाएगी। अब जो सेकंड वाली टेबल दे दी रखी है इसमें देखो क्या क्या डेटा आपको दिया गया है। इसमें दिया गया है कि जनवरी के अंदर जो 544 ये जो वैल्यू है ए और बी का सम है, मतलब ए प्लस बी जो है इसका सम है 544। अगर मैं परसेंटेज देखूं, ए का परसेंटेज कितना है, 24 परसेंटेज यहाँ पर है, और बी का परसेंटेज कितना है, 44 आया हुआ है, बराबर 544 हो जाएगा। अगर इस परसेंटेज को कंबाइन कर लोगे 40 और 20 60 और ये कितना हो गया 68, तो 68% की वैल्यू आ गई 544। एक परसेंट की वैल्यू आप निकालोगे कितनी आ जाएगी, 544 बाई 68 और 100% मतलब कि टोटल जितनी डिवाइसेस मैन्युफैक्चर्ड हो रही हैं उनका हम यहाँ पर सम निकाल देंगे, वो कितना आ जाएगा इंटू हंड्रेड यहाँ पर कर दो, ये वाली वैल्यू आपकी यहाँ पर निकल कर इस फॉर्मेट में आ जाएगी। इसको आप कट डाउन कर लो। अगर मैं चार से काटता हूँ तो ये कितने बार जाएगा, चार से जाएगा एक बार और फिर ये सात बार और ये पच्चीस बार गया। अगर सत्रह से इसको काटोगे कितने बार जाएगा, सत्रह से तीन बार इक्यावन हुआ और तीन बचा चौंतीस हो गया, सत्रह से दो बार, तो बत्तीस इंटू पच्चीस इसकी मल्टीप्लाई कर दो। देखो पच्चीस इंटू तीन पचहत्तर सात सौ पचास, पच्चीस इंटू दो पचास, तो ये कितना हो गया आठ सौ आपकी हंड्रेड परसेंट वैल्यू निकल कर आ गई। तो हंड्रेड परसेंट क्या हो गया, ये आपका हो गया टोटल कितना मैन्युफैक्चर यहाँ पर हो रहा है वो हो रहा है एट जीरो जीरो। अब यहाँ पर हम तीनों का इंडिविजुअल निकाल सकते हैं, ए की वैल्यू कितनी आएगी, बी की कितनी आएगी, सी की कितनी आएगी। तो जब आपको टोटल पता चल गया है तो आप ए देखो परसेंटेज कितना चौबीस परसेंट है, तो आप निकाल दो 800 का चौबीस परसेंट, तो ये कितना आ जाएगा, ये आपका हो जाएगा चौबीस इंटू आठ सौ डिवाइड बाई हंड्रेड, तो चौबीस इंटू आठ कितना आ गया एक सौ बानवे, वन नाइन्टी टू आपका आ जाएगा। इसी तरीके से बी कर लो, बी कितना है फोर्टी फोर, तो फोर्टी फोर इंटू एट कर दो तो ये कितना हो जाएगा चार इंटू आठ बत्तीस, तीन सौ बीस, और फिर चार इंटू आठ बत्तीस आ जाएगा, तीन सौ बीस प्लस बत्तीस कितना आ गया थ्री फिफ्टी टू। सी देख लो कितना है बत्तीस है, बत्तीस इंटू आठ कर दो कितना आ जाएगा आठ इंटू तीन चौबीस दो सौ चालीस, आठ इंटू दो सोलह, तो दो सौ चालीस प्लस सोलह कितना आ गया दो सौ छप्पन, ये आपका निकल कर यहाँ पर आ गया। ठीक है, तो ये दोस्तों आपका ए और बी और सी का डेटा निकल कर आ गया। इसी तरीके से हम जनवरी के बाद में हमें दे रखा है मई का, मार्च का, अप्रैल का और फरवरी का। ठीक है, हम इनको भी निकाल देंगे, फंड आपका सिमिलर ही लगेगा। ओके, तो मैं आपको बता दे रहा हूँ कि ये पूरी टेबल इस फॉर्मेट में बनेगी अगर आप डेटा निकालोगे। जनवरी का मैंने आपको दिखा दिया कि 800 आपका आया, ठीक है, जिसमें से ए एक सौ बानवे, बी और सी In the same way Feb, March, April और मई का आप निकाल लोगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन देखो, जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि एवरेज नंबर ऑफ डिवाइसेस, ठीक है, पहला क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि average number of devices manufactured in all the five month together is. तो बहुत आसान क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं करना, सिंपल आपको एवरेज यहाँ पर निकालना है। तो ये क्वेश्चन आप लोग सेल्फ सॉल्व करो और मुझे बताओ कि कितना आंसर आप सभी का निकल कर आ रहा है। यहाँ पर जो दूसरा क्वेश्चन है थोड़ा ठीक सा है, इसको हम डिस्कस यहाँ पर करते हैं। देखो इसमें क्या क्या वैल्यूज के बारे में डिस्कशन किया है, बहुत ही ध्यान से आप इस क्वेश्चन को देखना। इसमें कहा गया है कि ratio of number of type B, ये लिखा है ratio of number of type B devices manufactured in January and April together to number of type A devices manufactured in February and March together. मतलब इसमें हमें इस डेटा को यूज करते हुए हमें अपनी वैल्यूज को निकालना है। ओके, तो आप देखो आपसे क्या पूछ रहा है कि जनवरी और अप्रैल टुगेदर, ठीक है, रेशियो निकालना है जनवरी और अप्रैल का। तो अगर मैं देखूं यहाँ पर ये हो गया जनवरी और ये हो गया आपका अप्रैल, और टाइप बी डिवाइसेस हैं, तो टाइप बी डिवाइसेस में वैल्यू कितनी आ जाएगी तीन सौ बावन, और ये कितनी हो गई, ये हो गई पाँच सौ चौवालीस। तो इन दोनों को ऐड कर दो, तीन सौ बावन यहाँ पर three fifty two plus five double four. Ratio किसके साथ निकालना है, ये निकालना है टाइप ए डिवाइसेस फेब और मार्च, ठीक है, यहाँ पर फेब होगा और ये कितना होगा मार्च होगा, और इसमें क्या है टाइप ए डिवाइसेस मतलब ये वाला चार सौ अस्सी प्लस दो सौ चालीस, ठीक है, फोर एट्टी प्लस टू फोर्टी। अब इनको देख लो कौन सी वैल्यू कितनी आएगी, ये आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आपके आ गई एट नाइन्टी सिक्स और ये कितनी आ गई, ये आपके आ गई सेवन ट्वेंटी। किससे कटेगी ये वैल्यू, आठ से अगर मैं काटता हूँ तो आठ से एक बार, एक बार, दो बार, और ये कितने बार, नौ बार जाएगा, नब्बे हो गया। फिर ये एक बार और कट जाएगा, इसको दो से काट दो तो ये छप्पन हो गया, ये पैंतालीस हो गया। अब फर्दर नहीं कटेगा, fifty six is to forty five, that is the ratio here, यही रेशियो यहाँ पर पूछा गया है। ओके, एक बार इस क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है कि total number of type B devices manufactured in March and February together is how much percent more or less than average number of type C devices manufactured in April and May together. ठीक है, तो देखो इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि टाइप बी जो डिवाइसेस है मैन्युफैक्चर्ड होती है मार्च और फरवरी में, वो कितनी है यहाँ पर। अगर मैं देखूं ये फरवरी और ये मार्च और यहाँ पर टाइप बी डिवाइसेस, इन दोनों का ऐड होगा 504 प्लस 210, ये वैल्यू आ गई आपके 714। ठीक है, ये पूछा गया कि हाउ मच परसेंटेज मोर या लेस है किससे, average number of type C devices manufactured in April and May together. अगर मैं अप्रैल और मई इन दोनों में टाइप सी की बात करूंगा तो ये कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा यही वाली वैल्यू, और इनका एवरेज निकालना है, ये पूछा है एवरेज नंबर ऑफ, तो 768, ये आपका इक्वेशन बनेगी 768 प्लस 432 डिवाइड बाई टू, क्योंकि हमें इसका यहाँ पर एवरेज पूछा गया है, तो ये कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा 1200 डिवाइड बाई दो, तो कितना आ जाएगा 600। ये वैल्यू आपकी निकल कर आ गई। तो पूछा है जो 706 है ये इससे कितने परसेंटेज ज़्यादा है, तो देखो दोस्तों मोर कितना है 714 600, ये 114 ज़्यादा है। किस वैल्यू से, ऑब्वियसली 600 से ज़्यादा है, इंटू हंड्रेड इस फॉर्मेट में। तो 6 से इसको काट दो तो ये कितना आपका आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा 19 percentage, that is the right answer here. Okay, इसको यहाँ पर देखो, ये क्वेश्चन भी काफी अच्छा है। इसमें लिखा है if selling price of one type A, one type B and one type C devices rupees eight, ten and fifteen. ठीक है, देखो इस क्वेश्चन को हम कुछ इस फॉर्मेट में सॉल्व करेंगे, टेबल बनाकर बहुत इजीली हो जाएगा। यहाँ पर हमसे कहा जा रहा है कि अगर selling price type A devices, मैं यहाँ पर टाइप ए लिख लेता हूँ, यहाँ पर बी का डेटा और यहाँ पर सी का डेटा। ठीक है, आपसे कहा जा रहा है कि 8, 10 और 15 कितना है सेलिंग प्राइस, एक का 8 है, एक का 10 रुपए और एक का 15 रुपए है। फिर कहा गया है कि find the revenue generated by the company by selling 75% of type A. यहां पर दोस्तों 75% सेल हो रहा है टाइप ए का, ये कितना है 50% हो रहा है टाइप बी का, और टाइप सी का कितना हो रहा है, ये हो रहा है 25% सेल। ठीक है, कौन कौन से मंथ में, अप्रैल, फेब और जैन में। तो आप देख लो अप्रैल में जो डेटा है वो टाइप ए का कितना डेटा है, 288 है। और अगर मैं दूसरा मंथ देखूं फरवरी, फरवरी में जो टाइप बी है इसका डेटा कितना दिया गया, ये है दोस्तों 504, 504। और अगर आप देखोगे अगला मंथ कौन सा है, यह है आपका जैन, तो जैन में जो ये डेटा हो रहा है कितना, ये हो रहा है 256। ठीक है, ये चीज आपको यहाँ पर समझ में आ गई होगी। अब हमसे क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है रेवेन्यू जनरेटेड बता दो। तो सिंपल है, हमें क्या निकालना होगा, हमें 75% निकालना होगा इस वैल्यू का और इंटू एट कर देना होगा, ये हमारा बन जाएगा। अब देखो 75% कितना होता है, ये आपका थ्री बाई फोर होता है, तो three by four into eight into two double eight, यही तो इक्वेशन आपकी बन रही है। तो अगर ये 4 से 2 बार कट गया, तीन इंटू दो छः हो गया, छः की मल्टीप्लाई 288 से कर दो, तो 6 की मल्टीप्लाई अगर 288 से करोगे तो कितना आएगा, छः इंटू आठ अड़तालीस, छः इंटू आठ अड़तालीस तो चार बावन, फिफ्टी टू, छः इंटू दो बारह, बारह और पाँच सत्रह, तो सेवनटीन, सात, सत्रह सौ अट्ठाईस, वन सेवन टू एट। यहाँ पर कर लो 50% हाफ होता है, तो अगर आप हाफ करोगे 10 का तो कितना आ जाएगा 5, 5 की मल्टीप्लाई 504 से कर दो 504 से, तो कितना आ गया 2520 आपका ये आ गया। 25% कितना होता है, वन बाई फोर होता है। अब अगर आप इसको 4 से कर दोगे तो वन बाई फोर करोगे ना 256 का, तो ये कितने बार जाएगा, 4 से 6 बार, 4 बार चौंसठ, चौंसठ इंटू पंद्रह कर दो, सिक्सटी फोर इंटू फिफ्टीन, तो ये आपका कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा पंद्रह इंटू चार साठ, नब्बे और छः छियानवे, नौ सौ साठ आ गया। आपको सिंपल क्या करना है, इन तीनों को ऐड करना है क्योंकि हमें टोटल रेवेन्यू जनरेटेड ही फाइंड आउट करना है। 1728, 2520 और 960, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, 8 यहाँ पर आ जाएगा, 2 और 2 4, चार और छः, छः चार दस, ठीक है, तो ये जीरो आपका हो गया, वन यहाँ पर बचा, नौ और एक दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह और सात बाईस, ये दो बचा तो दो बच गया, अब दो एक तीन दो पाँच, कितना आ गया फाइव टू जीरो एट, ये आपका राइट आंसर निकल कर आ जाएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को एक बार यहाँ पर देखो, नंबर फाइव है आई थिंक ये। इसमें क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है कि if the number of type B device manufactured in January, April and May together, अगर मैं टाइप बी डिवाइसेस की बात करूं, एक मंथ हमारा होगा जनवरी का और दूसरा है अप्रैल एंड मई टुगेदर, ठीक है, तो ये हो गया अप्रैल और मई, ये तीनों की बात की जा रही है टुगेदर, दैट इज। फिर कहा गया है is represented in a pie chart, अगर इसको हम एक पाई चार्ट में रिप्रेजेंट करते हैं then find the central angle made by number of type B devices manufactured in April. थोड़ा आसान क्वेश्चन है ये। इसमें कहा जा रहा है कि सबसे पहले आपको क्या करना है कि टाइप बी में इन तीनों को आप ऐड कर लो। ये कितना हो गया आपका तीन सौ बावन जनवरी, अप्रैल और मई। अगर मैं इन तीनों का टोटल निकालूं तो कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा चार दो छः और दो आठ, ठीक है। फर्दर आपका क्या बनेगा पाँच और चार नौ और अठारह, ठीक है, अठारह और यहाँ पर कितना था, ये कोई कैरी तो नहीं था ना, अठारह, ठीक है, आठ हो गया, एक बचा। अब तीन और पाँच आठ और एक नौ और एक दस, कितना आ गया वन जीरो डबल एट आपका टोटल आ गया। अब पूछा गया कि जो टाइप बी डिवाइस है, ठीक है, अप्रैल में, अप्रैल में जो टाइप बी डिवाइस है वो कितना है, ये है फाइव डबल फोर, आउट ऑफ किसका टोटल का ही तो वन जीरो एट एट, और इसका हमें सेंट्रल एंगल निकालना है। देखो आपको बताना चाहूंगा, जब कभी भी सेंट्रल एंगल निकालना हो तो आप क्या करोगे तीन सौ साठ डिग्री, क्योंकि अगर मैं ये देखूं एक ये वाली वैल्यू दी है और आउट ऑफ दिस वन है और हमें सेंट्रल एंगल निकालना है तो तीन सौ साठ डिग्री आपका टोटल होता है, ठीक है। तो इससे ये वाली कैलकुलेशन आप निकाल दो, आपको एंगल में पता चल जाएगा ये वाली वैल्यू। तो ये कितने बार कटेगा, ये आपका कटेगा पाँच सौ चालीस दो बार पूरा जाएगा, ये कितने बार जाएगा एक सौ अस्सी बार जाएगा, तो one eighty degree is the right answer यार, ठीक है। एक बार इस क्वेश्चन को देखते हैं, इसमें क्या आपका दिया गया है डेटा, ध्यान से इस क्वेश्चन को देखो। इसमें कहा गया है कि number of type A and number of type B devices manufactured in June is twenty percent more and twenty five percent more than number of type A devices and number of type B devices manufactured in Feb and April respectively. तो देखो क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, क्या रहा है, इसको आप एक बार ध्यान से समझना। क्वेश्चन हमसे ये कह रहा है कि ए और बी अगर हम इनकी बात करें तो जो जून में ये ट्वेंटी परसेंट मोर होता है, twenty five percent, twenty percent more का मतलब कितना होता है एक सौ बीस परसेंट होता है ना, तो एक सौ बीस परसेंट लिखना, और बी एक सौ पच्चीस परसेंट हो जाएगा क्योंकि पच्चीस परसेंट ज़्यादा है। फिर कहा गया है कि then number of type A devices and number of type B devices manufactured in Feb and April respectively. तो अगर मैं यहाँ पर इसका फैब का डेटा निकालूं कि फरवरी में जो टाइप ए डिवाइसेस हैं वो कितनी हैं, वो दोस्तों होंगी फोर एट्टी। अगर आप दूसरी वैल्यू अप्रैल कह रही है तो अप्रैल में अगर आप टाइप बी डिवाइसेस निकालोगे तो कितना आएगा फाइव डबल फोर।
ठीक है, यही वैल्यूज को हमें यहाँ पर फर्दर यूज करना है। तो अगर 120 परसेंट निकालोगे इस फरवरी वाली वैल्यू का 480 का, तो ये कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा 1.2 से 480 की मल्टीप्लाई कर दो 1.2 से, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा 576, ठीक है। इन द सेम वे 1.25 की मल्टीप्लाई कर दो 544 से, तो ये वाली वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, ये आपकी आ जाएगी गाइज राइट now अगर मैं इसकी कन्वर्ट करूंगा तो ये हमारी आ जाएगी लगभग, इसको आप देखो 125 परसेंट है ना, तो हम इसको थोड़ा सा ब्रेक कर ले रहे हैं, डायरेक्टली हम नहीं करते हैं। 125 परसेंट को हम फाइव बाई फोर लिखते हैं, ठीक है, तो आप इसको फाइव बाई फोर से मल्टीप्लाई कर दो इंटू फाइव बाई फोर, तो ये कितने बार जाएगा, चार से एक बार, फिर यहाँ पर चौदह हुआ, चार से तीन बार, छः बार गया, एक सौ छत्तीस इंटू पाँच हो गया ना, छः सौ अस्सी आपका आ गया, ठीक है। ये दोनों वैल्यू आपकी निकल कर यहाँ पर आ गई। अब हमसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन ये कह रहा है कि if total number of device manufactured in June, June में जो टोटल है वो 80 परसेंट ज़्यादा है किससे, total number of devices manufactured in March. So guys यहाँ पर हमें क्लियरली दिख रहा है कि जो मार्च में वैल्यू है टोटल मैन्युफैक्चर्ड डिवाइसेस की वो कितनी है, 750 है। तो ऑब्वियसली ये 80 परसेंट मोर देन है, तो हम कितना 180 परसेंट हो जाएगा, तो 1.8 इंटू सेवन फिफ्टी ये वाली कैलकुलेशन आप करोगे तो ये कैलकुलेशन कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी 1350 आपकी। अब ये हमें टोटल पता चल गया यहाँ पर जून का, टोटल जून का पता चल गया, और जून के अंदर ए और बी का डेटा भी आपने निकाल दिया। अब क्वेश्चन आपसे क्या कर रहा है कि then find the number of type C devices manufactured in the June. तो बहुत ही सिंपल है, आप क्या करोगे, टोटल में से आप माइनस कर दोगे इसको ए और बी को, तो आपका जो डेटा है सी वाला वो क्लियरली यहाँ पर निकल आएगा। तो यहाँ पर हम वैल्यू माइनस कर देंगे 1350 माइनस पाँच सौ छिहत्तर प्लस छः सौ अस्सी, इन दोनों को जोड़कर डायरेक्टली माइनस कर दो, जो आ जाएगा 94। This is the right answer यार, ठीक है। तो इस फॉर्मेट में आपको अपने क्वेश्चंस बनाने हैं और लेवल कुछ इसी के इर्द गिर्द रहेगा। अगर आपने प्रैक्टिस अच्छी कर ली है, सब कुछ प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से इन चीज़ों को फॉलो करो और आगे अपनी प्रिपरेशन को और भी अच्छा करो। आगे हम फिर मिलेंगे और इस वीडियो को आगे शेयर जरूर करना। So thank you so much, have a good day to all of you once again, और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में शेयर करें। और जो मॉक टेस्ट का लिंक है वो मैंने आप सभी को नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप प्रैक्टिस मॉक को फॉलो कर सकते हैं।